बीजेपी प्रवक्ता नुपूर शर्मा ने पैगंबर मुहम्मद को लेकर एक विवादित बयान दिया था इस पर काफी हो हल्ला मचने के बाद बीजेपी ने नुपूर शर्मा को सस्पेंड कर दिया लेकिन इस बयान के बाद कानपूर में मुस्लिम समुदाई ने विरोत किया था इस दौरन हिंसा की खबरे भी आई थी सोशल मेडिया पर ये वीडियो इसी हिंसा से जोड़ कर वाइरल है इसे शेर करते हुए दावा किया जा रहा है कि कानपूर में पुलीस ने जिहादी पत्थरबाजों की पिटाई की ये वीडियो इसी दावे के साथ हिंदू यूवा वाहिनी गुजरात प्रदेश की प्रभारी योगी देवनाथ ने ट्वीट किया था साथ ही और भी कई ट्वीटर यूजर्स ने इसे कानपूर हिंसा से जोड़ कर शेर किया यहां तक कि दैनिक भासकर ने भी इसे कानपूर का बताया फेस्बुक पर भी ये वीडियो इसी दावे के साथ वाइरल है तो क्या वाकई में ये वीडियो हाल में कानपूर में हुई हिंसा से जुड़ा है All News ने फैक्ट चेक करते हुई पाया कि ये वीडियो पुराना है और इसका हाल की घटना से कोई संबन नहीं है वीडियो के फ्रेम को Yandex पर reverse में सर्च करने पर हमें 28 मार्च 2020 को यूटूब पर अप्लोड किया गया ये वीडियो मिला वीडियो के साथ बताया गया है कि ये मुम्रा के कौसा की घटना है यूटूब चैनल हिंदुस्तानी रिपोर्टर ने इस पूरी घटना के बारे में ये बताया तीन दिन पहले ही कौसा के शिर्लंका परिसर में राश्वादी कॉंग्रेस पार्टी से जुड़े दो नगर सवकों के दो गुटों के बीच में जड़ाप हुई थी एक तरफ से आरोब था कि अवैद निर्मान की शिकायत करने पर जगड़ा किया गया है दूसरी तरफ से आरोब था कि लॉकडाउन के दर्म्यान गरीबों को राशन वितरन करने का काम शुरू किया गया उससे इर्शावस जो है ये जगड़ा किया गया है बहराल वो खबर हमने आप तक पहुचाई दोनों पक्षों की बाते भी आपके सामने उस खबर में रखी वहीं कल 27 मार्च शुक्रवार को रात 11.11 बजे इन दोनों गुड़ों के बीच में फिर एक बार जड़ब हुई जिसमें दोनों तरफ से एक-एक लोग घायल है और दोनों अस्पताल में भरती है वहीं ये जड़ब कैसे हुई उसके बात जो है रशित कंपाउंड, स्री लंका इस पूरे परीशर में अकसर सडकों पर गलियों में घूमने वाले जो लोग थे पत्रिका ने अपरेल 2020 में इस वीडियो की असलियत बताते हुई ये फैक चेक रिपोर्ट पब्लिश की थी आर्टिकल में मुम्रा पुलीस के हवाले से बताया गया है कि मुम्रा के कौसा श्री लंका एरिया में दो गूटों के बीच विबाद हुआ था जिसके बाद पुलीस ने भीड को हटाने के लिए लाठी चार्ज किया था और ये उसी का वीडियो है तो जैसा कि आपने फैक चेक में देखा इस वीडियो का हान में कानपूर में हुई हिंसा से कोई लेना देना नहीं है हुआ हुआ है